देखिए 2.3 Question नंबर है NCERT का, क्लास 11th। क्वेश्चन कह रहा है, जरा ध्यान समझिएगा, लिखा है कि a calorie is a unit of heat energy. Heat energy की यूनिट क्या होती है? कैलोरी होती है। आगे पढ़ेंगे आप उसके बारे में। And it's equal to 4.2 joule, यानी 1 कैलोरी जो होती है, ये 2.3 Question नंबर है, 1 कैलोरी जो है वो 4.2 जूल होती है, ठीक है। तो जूल का मतलब हम जानते हैं जूल क्या चीज़ होती है, यानी 4.2। अगर जूल को हम कहें भाई एसआई सिस्टम में, तो एसआई सिस्टम की ही यूनिट ये है, लेकिन वाले किलो किलोग्राम में लिखें तो हमने यूनिट पढ़ी है kilogram metre square per second square. तो ये आपकी कैलोरी की वैल्यू जूल के टर्म में होती है, ठीक है। अब कह रहे हैं कि suppose we employ the system of units in which the unit of mass is equal to alpha KG. अब ये तो फर्स्ट सिस्टम में ऐसा बोला दिया हुआ है, मान लिया ये फर्स्ट सिस्टम में ऐसा दिया हुआ है कि भाई हीट एनर्जी की यूनिट ऐसी दी हुई है, और सेकंड सिस्टम में ये कह रहे हैं कि हम ये कर ये रहे हैं कि मास को हम लिख दें अल्फा केजी। मास को क्या लिखें? Mass of the system is alpha KG, यानी मास लिखा जाएगा अल्फा केजी। मास क्या लिखा जाएगा? मास की यूनिट एक तरीके से क्या बन जाएगी वो? अल्फा केजी। और लेंथ की यूनिट है बीटा मीटर, लेंथ की यूनिट है बीटा मीटर। ये इक्वल टू ना कहिए, मास को इंडिकेट किया जा रहा है कि भाई मास जो सेकेंड यूनिट है होगी, जो भी होगी, उसको कहा जाएगा अल्फा केजी, ठीक है,
मतलब ये मास की यूनिट नहीं पूरी वैल्यू है।
हम्म, पूरी वैल्यू है। और टाइम की यूनिट गामा सेकेंड है, टाइम के लिए जो यूज किया गया है वो गामा सेकेंड है। तो कह रहे हैं कि show that the calorie has been the magnitude of this. Calorie की नई जो मैग्नीट्यूड होगा, नई यूनिट में मैग्नीट्यूड कितना होगा? भाई कैलोरी का जो मैग्नीट्यूड कितना है? 4.2 मैग्नीट्यूड, और ये केजी है, ये मीटर स्क्वायर है, सेकेंड है। बोले केजी हो जाएगा अल्फा केजी, मीटर हो जाएगा बीटा मीटर, और सेकेंड हो जाएगा गामा सेकेंड। तो नई जो यूनिट होगी, जो भी होगी, उसमें 4.2 जो वैल्यू आई है ना, वो कुछ और आएगी, 4.2 की जगह कुछ और चीज़ आ जाएगी, ठीक है। अब जो सिस्टम होता है कि सबसे पहले भाई आपको एक डायमेंशन चाहिए, किस चीज़ की डायमेंशन चाहिए? हीट की या वर्क की? भाई आप हीट की कहो चाहे वर्क की कहो, तो डायमेंशन पहले सिस्टम में न्यूमेरिकल वैल्यू क्या है? 4.2।
और सेकेंड पहले सिस्टम यूनिट क्या है, तो वर्क की डायमेंशन होती क्या है? अगर मैं डायमेंशन ऑफ वर्क निकालता हूं यहाँ पर, dimension of work, dimension of work कहें या डायमेंशन ऑफ हीट कहें, भाई वर्क हीट, हीट बोले तो हीट एनर्जी, हीट मतलब हीट एनर्जी, तो डायमेंशन इसकी क्या होगी, M L square T inverse, M L two नहीं बोला जाता है, एम एल स्क्वायर बोला जाता है। तो पहले सिस्टम में वैल्यू क्या होगी, ये M one L one square T one inverse two, ठीक है। एन टू आपको निकालना है और यू टू क्या है, M two L two square T two inverse two, यही तो होगी ना। अब हम जानते हैं N one U one is equal to N two U two, as N one U one is equal to N two U two, तो एन वन बोले तो फोर पॉइंट टू, यू वन है आपका M one L one square T one inverse two is equal to N two हमको मालूम नहीं, ये M two L two square T two inverse two. तो अगर मैं आपसे कहूँ भाई एन टू की वैल्यू क्या होगी, तो आप कहेंगे फोर पॉइंट टू के पास एम वन के नीचे कौन आ जाएगा, एम टू, एल वन के नीचे आ जाएगा एल टू, एल टू स्क्वायर, और टी वन के नीचे आ जाएगा टी टू की पावर माइनस टू। यहाँ तक पहुँचे पहले आप। जब इसको हम चेंज करते हैं तो एम वन पहले सिस्टम में केजी में है, ये ग्राम में जैसे होता था तो उसको आप केजी को ग्राम में कन्वर्ट करते थे। तो यहाँ क्या दिया हुआ है, ये कह रहे हैं कि एन टू जो है ना फोर पॉइंट टू, ये कह रहे हैं कि एम वन के जी में है यानी वन के जी, और इसको अल्फा के जी लिखो आप। भाई वहाँ क्या होता था, जैसे ऊपर के जी होता था, उन्होंने कहा भाई एसआई सिस्टम को आप सी जी एस में कन्वर्ट करो, तो आप के जी को किस में कन्वर्ट करते थे, ग्राम में। तो आप यहाँ लिखते थे के जी, यहाँ लिखते थे ग्राम, और ग्राम को लिखते one upon one thousand K G, या के जी को लिखते थे थाउजेंड ग्राम, एक में कन्वर्ट करना होता ना। तो उन्होंने कहा नहीं, बाद वाले जो मास को क्या लिखोगे, अल्फा के जी। तो आप देखो के जी के जी में कन्वर्ट हो गया। उसी प्रकार से लेंथ पहले काहे में थी, मीटर में थी, और बाद में क्या कह रहे हैं इसको ये बीटा मीटर हो जाएगा का स्क्वायर, और ये आपका टी वन है वन सेकेंड, और ये कह रहे हैं गामा सेकेंड है ये है। गामा सेकेंड का मतलब समझिएगा, जैसे मान लिया ये, ये मिनट में होता सेकेंड सिस्टम, तो आप सिक्सटी सेकेंड लिखते हैं ना, तो बोले जो भी सेकेंड यूनिट है, जो भी है, हमको नहीं मालूम क्या है, उसमें सेकेंड कितने सेकेंड हैं, गामा सेकेंड है। दूसरे सिस्टम में जो कन्वर्ट कर रहे हो उस सिस्टम में कुछ लेंथ होगी, वो सेंटीमीटर हो सकती है, मिलीमीटर, ये नहीं मालूम, ये मालूम नहीं है। तो बोले जो दूसरा सिस्टम है ना उसमें बीटा, उसकी लंबाई में कितने मीटर हैं, बीटा मीटर हैं, उसकी जो भी यूनिट है। समझ आ रही है लॉजिक क्या है? तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये वन अपान अल्फा आएगा, ये वन अपान बीटा स्क्वायर आएगा और ये व-, ये ऊपर जाएगा ना गामा स्क्वायर, और ये यूनिट क्या आएगी, न्यू यूनिट। हमको नहीं मालूम यूनिट क्या है भाई, आपकी पहले यूनिट जूल थी, अब जूल को आप अगर सीजीएस में करते तो अर्ग होती, उन्होंने कहा नई यूनिट एक है। अच्छा अर्ग में क्या होता, मास ग्राम में होता, तो आप यहाँ लिखते वन ग्राम, वन ग्राम पे one upon one thousand K G होता, यहाँ लिखते one centimetre, one upon hundred centimetre, ठीक है। उन्होंने कहा नहीं, जो नई यूनिट है उसमें अल्फा के जी है वो, मतलब उसका जो एक मास है वो अल्फा के जी के बराबर है, ठीक है। तो वो नई यूनिट आप लिखेंगे तो इसकी वैल्यू आएगी क्या, 4.2 into alpha inverse into beta inverse 2 into gamma square, और यूनिट क्या लिखेंगे, न्यू यूनिट। अब कैलोरी फैलोरी जो भी होती है वो, वो नई यूनिट है जो भी है ये। समझ में आई बात नहीं आई है? तो ये कंसेप्ट है इस क्वेश्चन का, थोड़ा सा टेक्निकल है इसलिए ये बताया गया। ये है Question no. 2.3।